आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन में हमसे कहा गया है go through the following chart. तो हमें यहाँ पे एक flow chart गिवन है और हमें इसमें फिल करनी है जो स्पेसेस हैं ए, बी, सी और डी। ठीक है, इसके बेसिस पे हमें यहाँ पे मिला है चार ऑप्शंस। अब हमें इन चारों ऑप्शंस में से देखना है कि कौन सा ऑप्शन है हमारा सही जो कि फुलफिल करता है हमारे फिल इन द ब्लैंक्स को। तो हम यहाँ पे देख लेंगे कि जो हमारे ऑप्शंस हैं वो क्या हमारे इन ब्लैंक्स को फिलअप कर पाते हैं आराम से। तो सबसे पहले अगर हम vertebrata की बात करें तो vertebrata डिवाइड होता है इनटू टू डिवीजन्स। ठीक है, ये जो डिवीजन्स हैं वो पहला है एग्नेथा और दूसरा है गनाथोस्टोमेटा। एग्नेथा और गनाथोस्टोमेटा को डिवाइड करते हैं on the basis of jaws. ठीक है, तो एग्नेथा जो होता है ये होता है जॉलेस और गनाथोस्टोमेटा जो होता है ये होता है जॉनेस। ठीक है, मतलब एनिमल्स बियरिंग जॉज, और एग्नेथा है यहाँ पे animals which are not bearing jaws that are jawless. तो यहाँ पे ये जो क्लास आएगी सबसे पहली, तो सबसे पहली आएगी यहाँ पे ऑस्ट्रैकोडर्मी। ठीक है, ऑस्ट्रैकोडर्मी जो है वो हो चुकी है एक्सटिंक्ट। अगर बी की हम बात करें यहाँ पे तो जो बी क्लास आएगी वो आएगी हमारी यहाँ पे साइक्लोस्टोमेटा। ठीक है, साइक्लोस्टोमेटा। अब अगर इनके बेसिस पे हम क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहें तो हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। तो हम देख लेते हैं ए में यहाँ पे ऑस्ट्रैकोडर्मी दो जगह है तो इस हिसाब से हमारा बी और डी तो एलिमिनेट डायरेक्टली हो जाएगा। तो ए सही हो गया हमारा और सी सही हो गया। अगर हम बी में साइक्लोस्टोमेटा भरेंगे तो बी में हमारा साइक्लोस्टोमेटा से ए सही हो जाएगा। तो हमारा इस केस में जो आंसर बनेगा वो बनेगा आंसर ए। पर हमें सी और डी भी फिल करना ज़रूरी है। तो सी में हमारे पास दो सब क्लासेस हैं जो कि हैं कॉन्ड्रिक्टीज और ऑस्ट्रिक्टीज। ये पार्ट होती है हमारी फिशेस का और फिशेस को हम कहते हैं पाइसेस। ठीक है, और बाकी जो हमारी चार क्लासेस हैं Amphibia, Reptilia, Aves and mammals, ये आती हैं हमारे टेट्रापोडा में। तो टेट्रापोडा यहाँ पे हम फिल कर देंगे और हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है वो इन चारों को आराम से फुलफिल करता है, इसलिए हमारा यहाँ पे आंसर बनेगा आंसर ए।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।